Good morning students, how are you? Welcome to all of you in physics online class. बेटा लास्ट लेक्चर में हमने सिक्स्थ डी चैप्टर स्टार्ट किया था, जिसका नेम है ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। इस चैप्टर में हमारे पास फोर आर्टिकल हैं, simple microscope, compound microscope, astronomical telescope and human eye. Last lecture में हमने सिंपल माइक्रोस्कोप आर्टिकल को डिस्कस किया था। सो, आज हम इसी चैप्टर को कंटिन्यू रखेंगे और आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे compound microscope. सबसे पहले हम स्टूडेंट्स इसके डायग्राम को देखते हैं। जो भी ऑप्टिक्स यूनिट्स है इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? डायग्राम। सबसे पहले देखो बेटा, compound microscope के केस में हम टू लेंस कंसिडर करते हैं। ओ, ओ का मतलब है ऑब्जेक्टिव लेंस, ई, ई का मतलब है आई पीस। ऑब्जेक्टिव लेंस का क्या मतलब है? जो लेंस हम ऑब्जेक्टिव के क्लोज रखते हैं that is called objective lens. Eye piece का मतलब है जो लेंस हम आईज के क्लोज रखते हैं that is called eye piece. A B क्या है हमारे पास? ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो हम देखते हैं रे लेंस में कैसे पास होती हैं। देखो बेटा, ये हमारे पास स्ट्रेट लाइन है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल। हमें पता है जो रे प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल पास होती है, मतलब कि जो रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती है वो लेंस के अंदर एंटर करने के बाद कहाँ पे मतलब कि क्रॉस करती है? प्रिंसिपल फोकस में से। ठीक है, एफ ओ, एफ ओ का मतलब है principal focus of objective lens. ठीक है, तो सेकंड रे कहाँ से पास हो रही है? ऑप्टिकल सेंटर में से। सी वन क्या है? Optical centre of objective lens. जो रे ऑप्टिकल सेंटर में पास होएगी उसमें कोई भी रिफ्रैक्शन नहीं होएगी, मतलब कि रे क्या होएगी? अनडेविएट। ठीक है, ये हमारे पास फर्स्ट रे है, ये हमारे पास सेकंड रे है। ये किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे मैच करेंगी तो हमारा इमेज बनेगा, that is image real type. देखो बेटा, ये हमारा ऑप्टिकल सेंटर है, ये हमारा प्रिंसिपल फोकस है। ठीक है, ए बी ऑब्जेक्ट को हमने मतलब कि प्रिंसिपल फोकस से दूर रखा तो इस केस में जो हमारा इमेज बनता है वो रियल बनता है। हमें पता है जो रियल इमेज है जिस साइड हम ऑब्जेक्ट रखते हैं दूसरी साइड बनता है, और जो वर्चुअल इमेज है जिस साइड हम ऑब्जेक्ट को रखते हैं उस साइड बनता है। ठीक है, इतना सब कुछ क्लियर है आपको? सेकंड बेटा देखो, ये हमारे पास सेकंड लेंस है, इसको हमने आई पीस बोला। ठीक है, तो जो अ, मतलब कि माइक्रोस्कोप है, सिंपल या compound microscope, जो भी हमारे पास ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है, ये किस प्रिंसिपल पे के ऊपर काम करते हैं? जो फर्स्ट लेंस के लिए इमेज होता है वो सेकंड लेंस के लिए क्या बिहेव करता है? ऑब्जेक्ट। ये हमारे पास फर्स्ट लेंस है, ये फर्स्ट लेंस का ऑब्जेक्ट है। ठीक है, और ये सेकंड, फर्स्ट लेंस का हमारे पास क्या बन गया? इमेज। ठीक है, सेकंड लेंस के लिए ये, ये वाला इमेज इसके लिए क्या बिहेव करेगा? As a object.
ठीक है, जो फर्स्ट लेंस है उसके केस में ये इमेज बन गया रियल। हमें पता है जो रियल इमेज है वो इन्वर्टेड होता है, ठीक है, जो वर्चुअल इमेज है वो इरेक्ट होता है। ये हमारे पास इमेज बन गया ए डैश बी डैश, ठीक है। अब देखो सेकंड लेंस के लिए ये ए डैश बी डैश क्या है, ऑब्जेक्ट। तो फर्स्ट रे देखो कहाँ से पास हो रही है, ऑप्टिकल सेंटर में से। जो रे ऑप्टिकल सेंटर में से पास होएगी वो अनडेविएट होती है, मतलब कि स्ट्रेट पास होती है। सेकंड रे क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, ठीक है। जो रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल पास होती है तो वो कहाँ, कहाँ पे मतलब कि क्रॉस करती है, एफ ई पे। एफ ई क्या हमारे पास प्रिंसिपल फोकस, हमने यहाँ पे ई लिखा, ई का मतलब है principal focus of eye piece, ठीक है। तो इस केस में क्या है, मतलब कि जो रे है वो एक्चुअली किसी पॉइंट पे मीट नहीं कर रही, इसलिए इस रे को हम क्या करेंगे, बैक ट्रेस। देखो बेटा ये हमारे पास फर्स्ट रे है, ये हमारे पास सेकंड रे है, दोनों को हम बैक ट्रेस करेंगे। बैक ट्रेस करने के बाद ये एक पर्टिकुलर पॉइंट देखो बी डैश पे मैच कर रही है, ठीक है, सॉरी ए डैश पे मैच कर रही है, ए डबल डैश पे, A double dash B double dash, मतलब कि हम इस दोनों पॉइंट को क्या करेंगे, मैच। यहाँ पे हमारा इमेज बन गया, that image is called virtual image, ठीक है। नेक्स्ट हमने डिस्कस करना है मैग्नीफाई पावर। मैग्नीफाई पावर का मतलब क्या होता है, एंगल। देखो बीटा क्या है हमारे पास, angle, angle subtended on the eye by the final image, ठीक है। बीटा हमारे पास एंगल है, angle subtended by the eye by the final image, मतलब कि जो फाइनल इमेज है वो आई के ऊपर कितना एंगल बना रहा है, ठीक है। और अल्फा क्या है हमारे पास, angle subtended on the eye by the object, ठीक है। जो ऑब्जेक्ट है वो मतलब कि आई के ऊपर कितना एंगल बना रहा है। तो मैग्नीफाई पावर, मैग्नीफाई पावर को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, M is equal to beta upon alpha, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास एंगल स्मॉल है, इसलिए हम एम को कैसे लिख सकते हैं, tan beta upon tan alpha. अब देखो बीटा को हमने किसको कंसिडर किया और अल्फा हमने किसको कंसिडर किया, ए डबल डैश, ठीक है, C two B double dash को हमने बीटा कंसिडर किया, ठीक है, और A one C two double dash को हमने अल्फा कंसिडर किया, ठीक है। इस केस में बेटा आप समझोगे ऑब्जेक्ट को तो हमने यहाँ पे रखा, बट हम ये वाला पॉइंट क्यों कंसिडर कर रहे हैं, A one B double dash क्यों कंसिडर कर रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, ठीक है। मैग्निफिकेशन फाइंड करने के लिए हम रेशियो फाइंड करते हैं बीटा और अल्फा की, ठीक है। मतलब कि जो हमारा इमेज है और ऑब्जेक्ट है उनका जो रेफरेंस पॉइंट है उसको हम एक ही कंसिडर करते हैं, इसलिए जो हमारे पास ए, ए बी ऑब्जेक्ट है उसके पैरेलल हमने एक लाइन ड्रा की A one B double dash, ठीक है। अब ध्यान से देखो, A double dash B double dash हमारा क्या है, फाइनल इमेज, और A one B double dash हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट, ठीक है। दोनों का रेफरेंस पॉइंट एक ही है। तो A double dash C two B double dash हमारे पास बीटा है, A one C two double dash हमारे पास अल्फा है। इन दोनों की रेशियो क्या होएगी हमारे पास, मैग्नीफाइंग पावर।
अब हम क्या फाइंड करेंगे? टेन अल्फा और टेन बीटा की वैल्यू फाइंड करेंगे। ठीक है? टेन बीटा की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम ट्रायंगल कंसिडर करेंगे A double dash C two B double dash ठीक है? इस केस में देखो टेन बीटा की वैल्यू हमारे पास आएगी A double dash B double dash upon C two B double dash ठीक है? और ए अल्फा अल्फा की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम ट्रायंगल कंसिडर करेंगे A one B double dash C two ठीक है? और हमारे पास टेन किसके इक्वल होता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस इसलिए हमारे पास टेन अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी? A one B double dash upon C two B double dash ठीक है? अब देखो ध्यान से, जो A one B double dash है, ये किसके पैरेलल है? ए बी के मतलब कि दोनों ये लाइन इक्वल है, इसलिए हम क्या पुट कर देंगे? A one B double dash को हम ए बी पुट कर देंगे, ठीक है? फिर हमने क्या फाइंड करना है? मैग्नीफाइंग पावर ठीक है? हमने क्या किया? टेन बीटा और टेन अल्फा की वैल्यू को डिवाइड कर दिया। C two B double dash C two B double dash इसको हम कट कर देंगे। तो मैग्नीफाई पावर हमारे पास क्या आ जाएगी बेटा? A double dash upon A B देखो ध्यान से A double dash upon A B अब हमने इसको क्या किया? हमने ए डैश बी डैश से डिवाइड कर दिया और ए डैश बी डैश से मल्टीप्लाई कर दिया। A double dash B B double dash upon A dash B dash हमारे पास क्या है? Magnifying power of eye piece ठीक है? क्योंकि ये हमारे पास फाइनल इमेज है, ये हमारे पास क्या है? मतलब कि ऑब्जेक्ट है। किसके लिए? आई पीस के लिए। ये पा, हमारे पास मतलब कि क्या है? Magnifying power of objective lens ठीक है? A double dash sorry A dash B dash upon A B is equal to M O उसके बाद हमने हमारे पास मैग्नीफाई पावर आ गई एम ओ एम ई इसके बाद हम बेटा क्या पुट करेंगे? एम ई और एम ओ की वैल्यू पुट करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने मैग्नीफाई पावर मतलब कि आई पीस की फाइंड की थी that is equal to one plus D upon F E तो अब हमने क्या फाइंड करना है? एम ओ की वैल्यू फाइंड करनी है। एम ओ की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम ट्रायंगल कंसिडर करेंगे A B C one and A dash B dash C one ये दोनों ट्रायंगल हमारे पास क्या है? सिमिलर ठीक है? क्योंकि इन दोनों ट्रायंगल में एंगल इक्वल है। अगर एंगल इक्वल है तो उसकी करस्पॉन्डिंग जो साइड है उसकी रेशियो क्या होएगी? इक्वल ठीक है? तो फ़र्स्ट ट्रायंगल का परपेंडिकुलर सेकंड ट्रायंगल का परपेंडिकुलर फ़र्स्ट ट्रायंगल का बेस सेकंड ट्रायंगल का बेस ठीक है? तो हमारे पास A dash B dash upon A B is equal to C one B dash upon C one B आ गया, ठीक है? हमने मतलब कि A dash B dash upon A B हमारे पास क्या है? एम ओ एम ओ का मतलब है magnify power of objective lens इसलिए हमारे पास C one B dash upon C C one B की वैल्यू एम ओ आ गई, ठीक है? अब हम क्या पुट करेंगे? सी वन बी डैश और सी वन बी की वैल्यू पुट करेंगे। सी वन बी डैश की हमारे पास वैल्यू we है सी वन बी की हमारे पास वैल्यू क्या है? माइनस you ठीक है? तो ये हमारे पास राइट हैंड साइड है, इसलिए हम इसको पॉजिटिव पुट करेंगे। ये हमारे पास लेफ़्ट हैंड साइड है, इसलिए इसको हम नेगेटिव पुट करेंगे। तो एमओ की वैल्यू हमारे पास आ गई we upon minus you तो हमने क्या फाइंड करना है? एम एम का मीनिंग क्या है? M O into M E M O की वैल्यू हमारे पास आ गई we upon minus you और एम ई की वैल्यू हमने लास्ट लेक्चर में फाइंड की थी one plus D upon F E ठीक है? तो बेटा ये हमारे पास क्या आ गई? Magnify power V upon minus U one plus D upon F E magnify power किस केस में आ गई? compound microscope के केस में। देखो बेटा एम ओ की वैल्यू फाइंड करने के लिए हमने टू ट्रायंगल कंसिडर की थी ए बी सी वन ठीक है and A dash B dash C one ये दोनों ट्रायंगल इक्वल हैं, क्योंकि बी और बी डैश एंगल हमारे पास 90 का है और ये क्या है वर्टिकल अपोजिट एंगल ठीक है। अगर हमारे पास टू एंगल इक्वल है तो थर्ड एंगल ऑब्वियसली इक्वल होता है। तो एंगल एंगल प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग क्या है, अगर हमारे पास ट्रायंगल है, उनका एंगल इक्वल है तो उनकी जो करस्पॉन्डिंग साइड होती है, उनकी रेशियो क्या होती है इक्वल इसलिए हमने कंसिडर किया था क्या A dash B dash upon A B is equal to C one B dash upon C one B ठीक है? उसके बाद हमने वैल्यू पुट की थी सी वन बी डैश की। सी वन बी डैश देखो क्या है हमारे पास अमेज तो सी वन ऑप्टिकल सेंटर और अमेज के बीच कार को डिस्टेंस को हम बी बोलते हैं, इसलिए हमने सी वन बी डैश को we put किया था। उसके बाद मैंने सी वन बी को क्या पुट किया था? माइनस यू ठीक है? सी वन हमारा ऑप्टिकल सेंटर है बी पॉइंट पे हमारा ऑब्जेक्ट को बी पॉइंट पे हमने ऑब्जेक्ट को रखा है, इसलिए सी वन बी को हमने क्या पुट किया था? माइनस टू ठीक है बेटा? आज हमने compound microscope के बारे में डिस्कस किया। लास्ट लेक्चर में हमने सिंपल माइक्रोस्कोप के ऊपर मतलब कि अपना आर्टिकल सोल्व किया था। कल हम डिस्कस करेंगे एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप। ओके बेटा, साथ के साथ नोट्स बनाने हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरे साथ शेयर करनी है। Okay, thank you, have a nice day.